Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी अच्छे होंगे। और ये शाम के टाइम का ब्लॉग है और अभी मैं शाम में आई थी किचन में और चाय रख रही हूँ बनने के लिए। और साथ ही साथ में मुझे आज बहुत बड़ा काम करना है। बहुत बड़ा काम मेरे लिए वो होता है जब भी हमें मलाई से घी बनाना होता है। तो ये वाला जो काम है ना, मुझे बहुत बड़ा टास्क लगता है, क्योंकि इसमें ना वो जो क्रीम हम लोग निकालते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा, जैसे उसकी वजह से ना मुझे ऐसा लगता है ये काम बहुत ही बहुत एक बड़ा टास्क है मेरे लिए। लेकिन मेरे घर पे घर का ही घी सबको पसंद आता है और मैं दूध जहाँ से लाती हूँ काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में उसमें मलाई निकलती है, तो मैं घर पे ही बनाती हूँ घी। तो एक साइड मैंने चाय रखी है बनने के लिए, मैं उसमें चाय की पत्ती और अदरक कूट के डाल दूँगी। और उसके बाद ना मैं फ्रिज से मलाई बाहर निकाल के रखी थी थोड़ी देर नॉर्मल होने के लिए। उसके बाद ना उसे मैं निकालूंगी और उस मलाई से मतलब घी निकालने के लिए पहले उसका ना जो मक्खन होता है वो निकालूंगी। तो यहाँ पे ना मुझे लगता है ये एक हफ्ते से ऊपर की मलाई है, तो अभी मैं फटाफट ना इसको निकाल लेती हूँ और फिर जैसे मक्खन निकाला जाता है ना वो प्रोसेस स्टार्ट कर दूँगी। तो ज़्यादातर जब भी मलाई वगैरह का काम रहता है ना, मैं शाम में ही करती हूँ। तो <clears throat> अभी ना मैं सभी जितना मतलब मैं अलग अलग एक होता है ना, मैं बड़े बर्तन में नहीं रखी थी, छोटे छोटे बाउल में रखी थी, तो उसमें उसमें से सब मैं एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र करूँगी। ज़्यादातर मैं कढ़ाई ये वाली यूज़ करती हूँ घी बनाने के लिए, लोहे वाली कढ़ाई। तो मैं इसमें ही ना उसको मथना शुरू करूँगी, मक्खन निकालूँगी और घी बनने के लिए इसी कढ़ाई में रख दूँगी। तो इस टाइम पे जो बर्तन होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा चिकनाई वाले हो जाते हैं। तो अभी मैं इसको निकालती हूँ और उसके बाद मक्खन निकालना शुरू करती हूँ। तो <laughs> किसको किसको ये पसंद है काम, मतलब ये घी बनाने वाला। हालांकि पसंद तो मुझे भी है, लेकिन ना उसके बाद हर बर्तन में ना बहुत चिकट सा हो जाता है। जैसे अभी मैंने ना जो बर्तन खाली किया मलाई का, उसको मैं सिंक में डाली हूँ ना, उसके बाद ये सब करना तो मुझे हर जगह ना वो चिक चिक सा ही लगता है। तो अभी मैं मक्खन निकाल रही हूँ, उसके बाद घी बनने को रख दूँगी। तो फिर आगे की जो वीडियो है वो नेक्स्ट डे की है, इसके बाद मैं इसे कंटिन्यू नहीं की। तो अभी तो घी बनने के लिए मैं रख दी हूँ, घी बनना स्टार्ट हो गया है।
Hello everyone, good morning. और आज का ब्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ मॉर्निंग से। इसके पहले जो आपने क्लिप देखी होगी, शायद अगर मैं ऐड करूँगी तो, अगर देखी होगी तो वो एक दिन पहले शाम की थी। और आज है थर्सडे और मैंने येलो येलो पहना है, ये येलो वाली कुर्ती पहनी हूँ मैं। और अभी मैं शौर्य को छोड़ के आई हूँ, आज उसका एग्ज़ाम है और अभी आठ बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं।
तो काफ़ी लेट हो चुका है, मुझे सारा काम कंप्लीट करना है और पौने दस तक मुझे निकलना है उसको लेने के लिए। तो चलिए ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। मैं चलती हूँ किचन में और फटाफट से सारा काम ख़त्म करती हूँ। और आते समय मैं दूध और सब्ज़ी वगैरह जो चाहिए था वो सब मैं लेके आई हूँ। तो चलिए अभी फटाफट से काम स्टार्ट कर देते हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा।
तो अभी मैं अपना मॉर्निंग का काम स्टार्ट कर दूँगी। तो एक साइड मैंने दूध उबलने के लिए रखा है और एक साइड मैं चाय बनने के लिए रख दे रही हूँ, क्योंकि दोबारा से जब मैं ताज़ा दूध लेके आती हूँ ना तो उसकी चाय बनती है। तो दोनों काम स्टार्ट है। और अभी मैं ना बाकी जो सब्ज़ी वगैरह लाई थी वो सब एक बार देख लूँगी। जैसे धनिया और ये सब मैं एक बड़ा बंच लेके आई थी ना, तो उसकी डाल को काट के अलग कर दूँगी। और सब्ज़ी वगैरह जो मैंने कट करके रख लिया था उसको आ, मतलब पानी से निकाल दूँगी और सब्ज़ी बनाने की तैयारी करूँगी। फिर नाश्ता भी बनाना है, इनका लंच भी रेडी करना है, मतलब ले जाने वाला जो टिफ़िन लेके जाते हैं। तो ये सारा काम ना सुबह के टाइम पे मैं फटाफट कर लूँगी। और आज सुबह मैंने शौर्य को छोड़ा ना तो मैं थोड़ी देर और एक्स्ट्रा वॉक करके आई, क्योंकि मैं जब एक राउंड लेके आती हूँ ना बस थोड़ा ही वॉक करती हूँ, मतलब शौर्य को छोड़ के जाती हूँ वापस आती हूँ, तो इनको लगता है कि नहीं मैं जानबूझ के ऐसा करती हूँ। तो <laughs> इन्होंने बोला था कि नहीं तुम अपना वॉक प्रॉपर करो, ऐसा नहीं है कि जल्दीबाजी करके घर पे आओ। तो आज मैंने ना वो पूरा अच्छे से कंप्लीट किया जितना मेरा वॉकिंग का था कि जितना दूर मुझे वॉक करना है। तो उसके बाद मैं आ गई और लग गई अपने काम में। और सुबह में नहा लो तो और भी अच्छा फील होता है।
Hello everyone, मैं अभी सो के जगी हूँ क्योंकि सुबह का जो रूटीन मैंने अपना दिखाया था आप सबको इसके पहले, तो जब मैं शौर्य को लेके आई उसके बाद मैंने बचे हुए सारे काम कंप्लीट किए, लंच बनाया, सबने लंच किया और उसके बाद मुझे बहुत ज़्यादा थकान लग रही थी तो मैंने बोला थोड़ा देर रेस्ट ले लेती हूँ। तो आ, मैं एक से डेढ़ के बीच में लेटने आई और उसके बाद मैं सो गई। तो अभी टू फिफ्टी पे मैं जगी हूँ और काफ़ी अच्छा फील हो रहा है क्योंकि सुबह में जब एग्ज़ाम रहता है या स्कूल रहता है मॉर्निंग का, छोड़ने जाओ लेने जाओ, बहुत ज़्यादा भागम भाग हो जाती है, तो इसकी वजह से ना बहुत ज़्यादा थकान लग रही थी। और ऊपर से मैं जब शौर्य को छोड़ के आ रही थी ना तो थोड़ा एक्स्ट्रा मैंने वॉक भी किया था, तो इसकी वजह से और जो भी रीज़न रहा हो, तो अभी मैं सो के जगी तो बहुत अच्छा फील हो रहा है। मैंने सोचा थोड़ा आप लोगों से बात कर लूँ क्योंकि ब्लॉग में बस मैं किचन का ही दिखाती रहती हूँ, ये वो दुनिया भर का, और वैसे मैं रेसिपी कोई शेयर नहीं करती। और अभी तो मतलब बहुत सिंपल सा रूटीन चल रहा है कि सुबह का जो नाश्ता होता है वो कुछ सिंपल सा हैवी होना चाहिए, रोटी सब्जी या पराठा सब्जी या कोई भी स्टफ पराठा।
और दोपहर में जो लंच रहता है वो इनके लिए मैं बनाती हूँ उपमा, दलिया, पोहा या फिर ओट्स। तो इसमें से कोई एक चीज़ ये डब्बे में ले जाते हैं, उसके साथ में फ्रूट्स ले जाते हैं। फ्रूट्स में सिर्फ पपैया ही पसंद करते हैं ये। फिर ककड़ी रहता है और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स रहते हैं जैसे कि अखरोट, काजू, बादाम और डेट्स। तो ये सब। फिर उसके बाद अगर सुबह में कुछ ऐसा नाश्ता रहता है ना तो बच्चे भी बोलते हैं कि दोपहर में वो लोग भी लाइट ही कुछ लेंगे, फ्रूट्स वगैरह लेंगे। तो उसी हिसाब से दोपहर में कभी-कभी ऐसा होता है कि पूरा खाना बनाना पड़ता है या कुछ अलग से बनाना होता है, नहीं तो ज़्यादातर वही रहता है। तो ऐसा कुछ है नहीं जो मैं अलग से आप सबके साथ शेयर करती। और रात का भी रूटीन है, अभी हमने चेंज किया है थोड़ा सा। तो रात में कोई एक सूप रहता है और साथ में कुछ हल्का सा जो भी सब लोग खाना पसंद करें वो चीज़ें रहती हैं। तो बस आजकल थोड़ा सा ये रूटीन चल रहा है, इससे काफ़ी फ़र्क भी है हम लोग के मतलब हेल्थ में। जो बहुत भारीपन लगता था ना, अजीब सा जैसे आलस रहती थी बॉडी में, वो सब चीज़ें नहीं है। बॉडी बहुत हल्की फील होती है और सुबह में भी ना जब सो के जगो तो बहुत अच्छा लगता है। नहीं तो रात को अक्सर होता है ना कि कुछ भी खाओ तो फिर अब भी हैवी हैवी सा फील होने लगता है। अभी तो गर्मियाँ आ गई हैं तो और भी ज़्यादा होगा। तो अभी हमने थोड़ा सा चेंज किया है जिससे काफ़ी फ़र्क दिख रहा है। तो देखेंगे ये डाइट कब तक चलेगी। और ऐसा नहीं है कि एकदम स्ट्रिक्ट सब लोग यही करते हैं, हाँ कभी कभी कुछ मन होता है तो वो भी बनाते हैं, ऐसा नहीं है तो। लेकिन हाँ पहले ऐसा था ना कि रेगुलर रहता था कुछ ना कुछ अलग या कुछ, तो उस हिसाब से नहीं है। अभी कभी कभी जो मन करता है वो भी बनाते हैं। तो बस यही सब था। तो अब भी मैं सोची कि आप सबसे थोड़ा बात कर लूँ, उसके बाद मुझे थोड़े से कपड़े प्रेस करने हैं जो मैं धोबी को नहीं देती, जो घर पे पहनने वाले हैं वो मैं घर पे ही करती हूँ, तो वो कर लूँगी। और उसके बाद फिर अभी तो ढाई बजे मैं जगी हूँ, तीन बजने वाले हैं, तो देखते हैं। और अंजलि आ गई है, वो बर्तन किचन वगैरह क्लीन करेगी। शौर्य गया है ट्यूशन, सानिया गई है कॉलेज, शेफाली और मैं दो जन हम घर पे हैं। तो बस यही है आज का ब्लॉग। आप लोग को अच्छा लगेगा तो शेयर करिएगा और लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और जाते जाते एक बात मैं बोलना चाहूँगी क्योंकि कुछ वीडियोस पे मेरे कमेंट आते हैं, हालांकि इस टॉपिक में मैं बहुत सी वीडियो बना चुकी हूँ, कई बार मैंने अपनी वीडियो में बताया है। तो कुछ लोग हैं ना, वो लोग मुझे नहीं लगता कि वो वीडियो देखते हैं, वो सिर्फ उसका थंबनेल देख के मुझे कमेंट करते हैं।
तो प्लीज़ वो वीडियो देखें, उसके बाद जो कमेंट करना है वो करें, मुझे कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि मुझे इतना पता है कि मैं कुछ गलत तो बोल नहीं रही हूँ, कुछ गलत तो कर नहीं रही हूँ। और थंबनेल देख के आप कुछ भी कमेंट करते हो ऐसा तो वो तो एक क्लिक बीट है जो कि सभी करते हैं। तो हालांकि मैं क्या बोलूँ, मैं बोल बोल के थक गई हूँ। ठीक है, कोई बात नहीं, सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है। तो फ्रेंड्स अब मैं सोच रही हूँ ब्लॉग को एंड करने का, थोड़ी सी मैं क्लिप आगे लगा दूंगी अगर शायद अभी मैं कपड़े वगैरह प्रेस करूँ तो। तो अगर अच्छा लगा है लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मैं मिलूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye and take care, thanks for watching.